चुनाओं के माहौल के बीच में कॉंग्रेस राफेल मुद्दे को ले करके लगातार बीजेपी पर हावी होने की कुशिश कर रही है राहूल गांदी ने प्रेस कॉंफेंस करके आरूप लगाया कि कैसे डसॉल्ट ने रिलायंस आनि लंबानी के उस कंपनी को फंड किया जो डीफंद हो चुकी थी और अब उसके तुरंत बाद युथ कॉंग्रेस इंडियन युथ कॉंग्रेस अपना पूरा मोर्चा ले करके इस्तुगलक रोड से होते हुए प्रधान मंतरी आवास का घेराव करने की तयारी करने में जुट गई यह तमाम सारे जो भी कॉंग्रेस युथ कॉंग्रेस के कारिकरता है प्रधान मंतरी आवास जाने के तयारी कर रहे है जहां पहले से ही CRP और ITBP को तैयनात किया गया है ताकि किसी भी हाल में कारिकरताओं को प्रधान मंतरी कारियाला तक ना पहुँचने दिया जाए तो बैनर पोस्टर लेकर के रहुल गांधी के प्रेस कॉंग्रेस के कारिकरता अर्धान में प्रधान मंतरी के घर का घर का घिराव करने के लिए देखिये उतर चुके हैं और इन तमाम लोगों के बीच कांग्रेस सीधे सीधे 2019 में वही मोमेंटम खड़ा करना चाहती है जो 2014 के चुनाओं के ठीक पहले बीजेपी ने टूजी और कॉमन विल्थ को ले करके कांग्रेस के खिलाफ किया था तो आ यह देखिये इदार आईटी बीपी ने प्रधान मंत्री के घर के ओर जाने वाले जो राष्ते हैं वहां बंद कर रखे हैं ताकि इन कारिकरताओं को वहां जाने की इजाज़त न दी जाये पिलभाए जासके दिल्ली तक के वीडियोस को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं